हेलो दोस्तों, देखिए फिर से एक शानदार वीडियो हम लेकर आए हैं। इस वीडियो में पाँच से छः स्टॉक हम आज डिस्कस करने वाले हैं और सभी के सब देखिए फंडामेंटल तो स्ट्रॉन्ग हैं ही, तो नो डाउट कि इनमें पैसा लगाया जा सकता है। लेकिन अब कुछ इसमें न्यूज़ निकल के आ रही हैं सभी में, तो वो हम देखेंगे और देखेंगे क्या लेवल आगे हो सकते हैं इनके। बहुत ही शानदार एक तेज़ी देखिए आने वाली है इनमें, और कल को ही देखना आप, कल जैसे ही मार्केट ओपन होगा बहुत अच्छे ये शेयर आपको भागते हुए दिखाई देंगे। तो चलिए देख लेते हैं। और लेकिन उससे पहले यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी वीडियो आपको हमेशा हमारे चैनल पर मिलती रहती है। सबसे फास्ट न्यूज़ आपको यहाँ मिलती है। साथ ही साथ कहना चाहूँगा, अगर आप हमारे paid group से जुड़ना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, वहाँ जाकर आप क्वेरी कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। देखिए पहली जो न्यूज़ निकल कर आ रही है वेदांता की आ रही है। वेदांता हमारा इस टाइम पर बहुत ही मोस्ट वांटेड कह सकते हैं इसको, शेयर भी बना हुआ है, बहुत लोग इसके ऊपर क्वेरी कर रहे हैं। और कल जो है एक परसेंट की तेज़ी के साथ बंद हुआ। कारण था कि ये जो इसका जो इलेक्ट्रो स्टील है उसको बेचकर ये बारह हज़ार करोड़ का जो इसका कर्जा है वो ख़त्म होने वाला है। साथ ही साथ ये जो है डिविडेंड लेकर आए हैं और उसकी एक्स डेट आ गई है, वो एक्स डेट भी अभी हम देखेंगे। ये लोग देखिए इलेक्ट्रो स्टील को बेचकर स्टील के बिजनेस से निकलना चाह रहे हैं और सीधा सारा का सारा फोकस ये करने वाले हैं अब उस पर जो इनका खनन का काम है उसके ऊपर। तो चलिए देखते हैं, देखिए उसकी जो एक्स डेट इसकी आई है वो देखते हैं। तो देखिए यहाँ देख सकते हैं, इसकी कटिंग मैं लाया हूँ यहाँ पर आपके लिए। तो देखेंगे आप कि इसकी जो एक्स डेट है, डिविडेंड इसने अनाउंस किया था देखिए अट्ठारह तारीख को, और एक्स डेट इसकी बना दी है कि तीस तारीख इसकी एक्स डेट होगी और बाईस तारीख को इसका जो है मीटिंग होने वाली है। इसके लिए कितने रुपए मिलेगा वो तभी पता चल पाएगा, तभी आपको हम वीडियो बनाकर सूचित भी कर देंगे कि कितना रुपए ये मिलने वाला है। और अब देखिए वेदांता के जो टारगेट आगे होने वाले हैं, पहला तो वही रहेगा तीन सौ बाईस का, और इसको तोड़कर अगर तीन सौ पच्चीस पर ये क्लोजिंग दे देता है, टिक जाता है ऊपर तीन सौ पच्चीस के, तो तीन सौ पच्चीस के बाद होगा पहला टारगेट तीन सौ साठ रुपये के लगभग, और फिर तीन सौ अस्सी का सेकंड टारगेट होगा। ये शॉर्ट टर्म में होंगे, लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छा कंपनी करेगी। तो अब देख लेते हैं देखिए अपनी अगली कंपनी, कंपनी का नाम है Tata Power. और Tata Power जो है देखिए मार्केट में लीडर होने वाला है अपना पावर सेक्टर का, और दो सौ बीस रुपये का इसका करंट प्राइस है, मामूली सी गिरावट मात्र जीरो पॉइंट तैंतालीस परसेंट की। और देखते हैं देखिए इसके लिए इसके बारे में क्या है न्यूज़, और बहुत ही शानदार ये रिटर्न अब देने वाला है।
तो यहाँ देखिए आप देखेंगे get energy independence with Tata Power, go green with Tata Power, India's number one solar player. तो नंबर वन सोलर प्लेयर यहाँ आप देख सकते हैं, सोलर में ये नंबर वन प्लेयर होने वाला है। और देखेंगे आगे इन्होंने देखिए एसबीआई के साथ भी एक टाई अप किया है फाइनेंस के लिए, इजी फाइनेंस के लिए। तो यहाँ से अगर आप लेना चाहते हैं तो यहाँ आप जाके एसबीआई से इसका फाइनेंस भी हो जाएगा, तो फाइनेंस पे भी आप रूफटॉप अपना सिस्टम लगवा सकते हैं। बहुत इजी इन्होंने कर दिया है। और देखिए इसके साथ ही साथ देखेंगे अब नेक्स्ट कंपनी हमारी RAJRATAN वायर, और ये कामकाज करती हुई दिखती है हमें किसमें, ये देखेंगे आप यहाँ पर, तो ये दिखती है हमें यहाँ पर आप देखें ब्रॉन्ज कोडेड जो स्टील होता है, स्टील वायर विद स्पेस, स्पेशलाइजेशन, और ये स्टील का भी प्रोडक्शन करती है। साथ ही साथ देखिए अभी जो है स्टील के लिए कल एक नोटिस आया है भारत सरकार के द्वारा, तो बहुत ही महत्वपूर्ण वो होने वाला है। कल देखिएगा आपके सारे के सारे स्टील के जो भी हमारे इंडस्ट्री है स्टील, पूरे इंडस्ट्री सेक्टर भागेगा, ये स्टील सेक्टर बहुत अच्छा भागने वाला है। RAJRATAN के जो हम शॉर्ट टर्म में टारगेट लेके चल सकते हैं, अभी नौ सौ उनचास है, ये उनसठ है, और जो शॉर्ट टर्म में इसका जो टारगेट रहने वाला है वो रहने वाला है करीब करीब ग्यारह सौ के आसपास का, शॉर्ट टर्म में ग्यारह सौ रुपये। और अभी देखिए यहाँ पर जो है डिस्काउंट पे ये मिल रहा है, तो ग्यारह सौ रुपये शॉर्ट टर्म में रहेगा रहेगा। इसी के साथ देखिए Tata Steel भी हमें भागता हुआ दिखाई देगा, बहुत अच्छे टारगेट एक सौ दस और एक सौ पंद्रह तक के शॉर्ट टर्म में इसी महीने में आपको दिखाता हुआ दिखेगा ये भागता हुआ। और हो सकता है कि एक सौ दस तो आपको कल ही देखने को मिल जाए, एक सौ दस के बाद फिर एक सौ पंद्रह और फिर जाएगा एक सौ पच्चीस से एक सौ तीस तक के टारगेट दिखाएगा ये शॉर्ट टर्म में हमें। अगला देख लेते हैं अपना JSW steel, और ये जो है ये भी हमें अभी सात सौ आठ रुपये के प्राइस पर मिल रहा है, एक मामूली सी गिरावट zero point zero six percent पर। और अभी देखिए जो है पूरा स्टील सेक्टर हमें डिस्काउंट पर मिल रहा है। इसके जो टारगेट होने वाले हैं, जो हमारा JSW steel है शॉर्ट टर्म में सात सौ चालीस, सात सौ पचास रुपये तक के टारगेट हमें देखने मिलेंगे, और लॉन्ग टर्म में तो हज़ार के पार भी चला जाएगा। और देख लेते हैं देखिए क्या न्यूज़ है इनमें फिर तीनों में, उसी के बेस पर ये भागेंगे। तो चलिए चलते हैं सीधे न्यूज़। और देखिए स्टील सेक्टर के लिए ये न्यूज़ आई है, केंद्र सरकार ने देश की स्टील इंडस्ट्री को बड़ी राहत देते हुए स्टील उत्पादों और लौह अयस्क पर निर्यात शुल्क घटाने का फैसला किया है। तो निर्यात शुल्क घटा दिया गया है, इससे लौह सॉरी स्टील प्रोडक्ट और लौह अयस्क के निर्यात को बढ़ावा बढ़ाने की मदद मिलेगी। तो, तो ये न्यूज़ स्टील इंडस्ट्री के लिए देखिए बहुत ही शानदार होने वाली है। दिया हुआ है नो एक्सपोर्ट ड्यूटी, केंद्र ने लौह अयस्क और स्टील उत्पादों पर निर्यात शुल्क किया शून्य। निर्यात शुल्क मतलब जीरो हो गया है, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है अब। इंडस्ट्री ने जताया आभार, यहाँ भी आप देख सकते हैं।
ये देखिए आप, यहाँ पर दिया है, वित्त मंत्रालय की ओर से शुक्रवार को देर रात जारी किए गए नोटिफिकेशन के मुताबिक सरकार ने पिग आयरन और स्टील उत्पादों के साथ साथ लौह अयस्क पेलेट्स के निर्यात पर निर्यात शुल्क शून्य करने का फैसला किया है। इसके साथ ही अट्ठावन परसेंट से कम लोह वाले लौह अयस्क लम्प्स और फाइन्स पर भी निर्यात शुल्क शून्य किया गया है। निर्यात शुल्क बिल्कुल जीरो हो गया है, निर्यात बढ़ेगा अब, बहुत ही फ़ायदा होने वाला है स्टील इंडस्ट्री को। वहीं अट्ठावन प्रतिशत से अधिक लोह वाले लौह अयस्क पंप्स सॉरी लम्प्स और फाइन्स पर अब निर्यात शुल्क कितना तीस प्रतिशत कर दिया गया है। सारे स्टील शेयर हमें अभी डिस्काउंट पर देखने को मिल रहे हैं और अब ये दौड़ लगाते हुए दिखेंगे। तो दोस्तों, वीडियो अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। ऐसी वीडियो हमारे चैनल पर आपको मिलती रहती है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।